Hello everyone, स्वागत है आपका The Exam Tutor में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक को, जिसमें से लगभग सभी competitive exams में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या इंडियन नेशनल कांग्रेस। इस टॉपिक से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होंगे उन सभी को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहले आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित कुछ वीडियोस मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज की वीडियो का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो दोस्तों, इसके क्वेश्चन आंसर्स को करने से पहले इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, हमने अपनी पिछली वीडियोस में पढ़ा था कि जो अंग्रेज हैं वो पहले व्यापार करने की मंशा से भारत में आए थे, किंतु उन्होंने यहाँ की स्थिति को देखकर समझकर उन्होंने यहाँ राजनैतिक अधिकार को प्राप्त कर लिया। राजनैतिक अधिकार को प्राप्त करने के बाद उन्होंने यहाँ के लोगों के प्रति शोषणकारी नीतियों को अपनाना शुरू कर दिया तथा राजनैतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में और आर्थिक क्षेत्र में भारतीयों का शोषण करना शुरू कर दिया। इन्हीं शोषणकारी नीतियों का विरोध भारत के अलग-अलग हिस्सों में छोटे बड़े स्तर पर हो रहा था और भारत में छोटे-छोटे दल या समूह भी बन रहे थे जो अंग्रेजों का विरोध करते थे। तो बात ये उठी कि क्यों ना एक बड़ा दल बने जिसके माध्यम से अंग्रेजों के सामने चुनौती पेश की जा सके। हालांकि इसका निर्माण एक ब्रिटिशर ने किया था। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, इसकी स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने की थी, जो कि एक ब्रिटिशर थे। वो चाहते थे कि अंग्रेजों के खिलाफ जो छोटे-छोटे दलों द्वारा विरोध हो रहे थे वो ना हो और एक ऐसी संस्था या समूह बने जिसके द्वारा अंग्रेजों के सामने एक आज्ञा पत्र या रिक्वेस्ट के रूप में अपनी बात रखी जा सके। तो ए ओ ह्यूम ने एक सुरक्षात्मक घेरे या सेफ्टी वाल्व के रूप में कांग्रेस का यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निर्माण किया था। किंतु उन्हें ये नहीं पता था कि धीरे-धीरे भारतीय राजनीतिक आंदोलनों के द्वारा ये इतना व्यापक हो जाएगा कि ये संस्था भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए एक बड़े रास्ते के रूप में सिद्ध होगी। तो 8 दिसंबर 1885 को स्थापना की जाती है किसकी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या इंडियन नेशनल कांग्रेस की। और इसके संस्थापक कौन है, यानी कि इसकी स्थापना किसने की? तो इसकी स्थापना की ए ओ ह्यूम ने। ए ओ ह्यूम जो है ये ब्रिटेन के निवासी थे, ब्रिटेन में स्कॉटलैंड के निवासी थे और भारत में ये एक अधिकारी के पद पर काम कर चुके थे। तो याद रखेंगे, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो ए ओ ह्यूम थे ये कहाँ के निवासी थे, तो ये स्कॉटलैंड के निवासी थे।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई वो कहाँ पर हुई? तो ये हुई थी बम्बई में। और इसका जो नामकरण है यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो ये किसने किया इसका नामकरण? तो इसका नामकरण किया था दादा भाई नौरोजी ने। जब इसकी स्थापना की गई तब इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ था यानी इंडियन नेशनल यूनियन था, लेकिन इसका नामकरण किसने किया? दादा भाई नौरोजी ने किया। और इसका नाम क्या रखा गया? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया। तो अब इसके क्वेश्चन आंसर्स को देख लेते हैं और क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे वो मैं साथ-साथ बताती जाऊंगी। अब देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? वर्ष उन्नीस सौ पचासी में, वर्ष अठारह सौ पचासी में, वर्ष अठारह सौ सतासी में या वर्ष अठारह सौ छियासी में? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है ये हुई थी आठ दिसंबर अठारह सौ पचासी में। आंसर हो जाएगा बी, वर्ष अठारह सौ पचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? बावन ने, बासठ ने, बहत्तर ने या बयासी ने? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो प्रथम अधिवेशन हुआ था कहाँ पर हुआ था? तो प्रथम अधिवेशन जो है ये हुआ था बम्बई में अठारह सौ पचासी में। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। और इसमें कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो एग्जाम में ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रथम जो अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उसमें कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने इसमें भाग लिया था। आंसर हो जाएगा सी। देखिए जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले चार अधिवेशन हैं वो आपको ज़रूरी याद रखने हैं, कहाँ पर हुए ये भी याद रखना है और उनके अध्यक्ष कौन थे वो भी याद रखना है। तो पहला अधिवेशन हुआ अठारह सौ पचासी में, कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ था बम्बई में। दूसरा कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ था अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में। तीसरा कहाँ पर हुआ? तीसरा हुआ अठारह सौ सतासी में मद्रास में। और चौथा कहाँ पर हुआ? अठारह सौ अट्ठासी में इलाहाबाद में। तो याद रखेंगे पहला जो अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने, दूसरे की अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी ने, तीसरे की अध्यक्षता की थी बदरुद्दीन तैयब जी ने और चौथे की की थी जॉर्ज यूले ने। तो याद रखेंगे ये चार जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो देखिए पहला जो अधिवेशन था वो हुआ बम्बई में जो कि पश्चिम में पड़ता है। दूसरा फिर हुआ कहाँ पर? पूर्व में जो पड़ता है कलकत्ता में हुआ। तीसरा हुआ मद्रास में जो कि दक्षिण में पड़ता है और चौथा हुआ इलाहाबाद में जो कि उत्तर में पड़ता है। तो देखिए ये जो चार अधिवेशन हैं ये चारों दिशाओं में भारत के अलग-अलग हिस्सों पर क्यों किए गए? तो देखिए इनका मानना था कि ऐसा करने से इसको व्यापक रूप दिया जा सकता है, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक व्यापक रूप दिया जा सकता है और एक ही जगह पर अधिवेशन करने से ये कहीं एक ही हिस्से के रूप में या एक ही क्षेत्र की संस्था बनकर ना रह जाए, तो इसीलिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अधिवेशन थे वो अलग-अलग हिस्सों में किए गए।
तो याद रखेंगे, पहला हुआ कहाँ पर? बंबई में, दूसरा कलकत्ता में, तीसरा मद्रास में, चौथा इलाहाबाद में। और इलाहाबाद वाला जो अधिवेशन था इसकी अध्यक्षता की थी जॉर्ज येले ने, जॉर्ज यूले ने, जो कि एक गैर भारतीय थे। ये भी याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? कोलकाता में, लाहौर में, मुंबई में या पुणे में? तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था ये हुआ था बंबई में। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने, महात्मा गांधी ने, सच्चिदानंद सिन्हा ने या इनमें से कोई नहीं? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ पचासी में और इसका पहला अधिवेशन हुआ था बंबई में और इसकी अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Ripon, Lord Lytton, Lord Canning या लॉर्ड डफरिन? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय था लॉर्ड डफरिन। आंसर हो जाएगा D, Lord Dufferin. Next question देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? A O Hume, W C Banerjee, Dadabhai Naoroji या इनमें से कोई नहीं? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो पहले अध्यक्ष थे वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी या व्योमेश चंद्र बनर्जी। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? अब्दुल कलाम, अबुल कलाम आजाद, रफ़ी अहमद किदवई, एम ए अंसारी या बदरुद्दीन तैयब जी। तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। आंसर हो जाएगा डी, बदरुद्दीन तैयब जी। और इन्होंने कब अध्यक्षता की थी? तो अठारह सौ सतासी में मद्रास में जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी बदरुद्दीन तैयब जी ने। और ये कौन थे? प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो याद रखेंगे, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो बदरुद्दीन तैयब जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? गणेश आगरकर ने, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने, दादा भाई नौरोजी ने या फिरोज शाह मेहता ने? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो ये की थी दादा भाई नौरोजी ने। याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा सी, दादा भाई नौरोजी ने। तो देखिए जो दादा भाई नौरोजी थे ये तीन बार अध्यक्ष रहे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। कब कब रहे? तो अठारह सौ छियासी में पहली बार, दूसरी बार अठारह सौ तिरानवे में और तीसरी बार उन्नीस सौ छह ईस्वी में। तो याद रखेंगे दादा भाई नौरोजी जो हैं इन्होंने कितनी बार अध्यक्षता की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की? तो तीन बार की, याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष था। A O Hume, George Yule, Alfred Webb या एनी बेसेंट। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन था? तो ये था जॉर्ज यूले। आंसर हो जाएगा बी, जॉर्ज यूले। और जॉर्ज यूले ने कब अध्यक्षता की थी? तो चौथा अधिवेशन हुआ था 1888 में इलाहाबाद में, और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? जॉर्ज यूले ने, जो कि एक गैर भारतीय थे। याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना जा सका? लाला लाजपत राय, एनी बेसेंट, मोतीलाल नेहरू या बाल गंगाधर तिलक। तो कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना जा सका? तो बाल गंगाधर तिलक जो हैं ये कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं रहे। तो आंसर हो जाएगा D, Bal Gangadhar Tilak. Next question देख लेते हैं, लाल बाल और पाल त्रिगुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्रपाल या इनमें से कोई नहीं। तो लाल बाल पाल जो है ये गरम दल के नेता थे और लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्रपाल और अरविंद घोष, ये चार जो हैं गरम दल के नेता हुए। और इनमें से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? तो ये हुआ लाला लाजपत राय। आंसर हो जाएगा A, Lala Lajpat Rai. Next question देख लेते हैं, किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन न तो लोगों द्वारा प्रेरित था न ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? Lord Dufferin, Lord Curzon, Lala Lajpat Rai या सर सैयद अहमद। तो किसने कहा था कि जो कांग्रेस है, कांग्रेस आंदोलन है, ये न तो लोगों द्वारा प्रेरित था न ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? तो ये कहा था सर सैयद अहमद ने। आंसर हो जाएगा D, sir Syed Ahmad. Next next question देख लेते हैं, अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी नलिनी सेन गुप्ता, सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट या कादम्बनी बोस। तो अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। आंसर हो जाएगा C, Annie Besant. Annie Besant जो है 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी। देखिए एग्जाम में क्वेश्चन दो तरीके से पूछा जाता है। एक पूछा जाता है कि प्रथम महिला अध्यक्ष, प्रथम महिला अध्यक्ष अगर पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट। अगर प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष पूछा जाए तो हो जाएगा सरोजिनी नायडू, जो कि 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी। देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो अध्यक्ष रह चुकी हैं वो तीन महिलाएं रह चुकी हैं। 1917 में एनी बेसेंट, 1925 में सरोजिनी नायडू जो कि प्रथम भारतीय महिला थी, और 1933 में नलिनी सेन गुप्ता। तो ये तीनों को आप याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कौन थी, वो थी एनी बेसेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था। कोलकाता अधिवेशन 1906, सूरत अधिवेशन 1907, कोलकाता अधिवेशन 1917 या अमृतसर अधिवेशन 1919। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था तो वो था अमृतसर अधिवेशन 1919। याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा डी, अमृतसर अधिवेशन 1919। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी अबुल कलाम आजाद ने, जेबी कृपलानी ने, राजेंद्र प्रसाद ने या सुभाष चंद्र बोस ने। तो 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सुभाष चंद्र बोस ने। आंसर हो जाएगा डी, सुभाष चंद्र बोस ने। हरिपुरा जो है ये गुजरात में पड़ता है। हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सुभाष चंद्र बोस ने 1938 में और उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरा जो में जो अधिवेशन हुआ था उसकी भी अध्यक्षता किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने। तो याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? सी राजगोपालाचारी ने, आचार्य कृपलानी ने, महात्मा गांधी ने या जयप्रकाश नारायण ने। तो भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए, किसने? तो ये दिया था महात्मा गांधी ने। आंसर हो जाएगा सी, महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, जेबी कृपलानी या सरदार पटेल। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे जेबी कृपलानी। आंसर हो जाएगा C, JB Kripalani. Next question देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी, इलाहाबाद अधिवेशन 1921, गया अधिवेशन 1922, बेलगांव अधिवेशन 1924 या कराची अधिवेशन 1930। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ऐसा कौन सा अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? तो बेलगांव अधिवेशन 1924 में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी? तो महात्मा गांधी ने की थी। आंसर हो जाएगा सी, बेलगांव अधिवेशन 1924। और ये एकमात्र अधिवेशन ऐसा था जिसकी अध्यक्षता की थी महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? नागपुर अधिवेशन में, गया अधिवेशन में, कोलकाता अधिवेशन में या कराची अधिवेशन में। तो किस अधिवेशन में कांग्रेस ने पहली बार भारतीय रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? तो ये की थी नागपुर अधिवेशन में। आंसर हो जाएगा ए, नागपुर अधिवेशन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन गण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में, 1905 के अधिवेशन में, 1911 के अधिवेशन में या 1919 के अधिवेशन में। तो जनगण मन जो है ये पहली बार कब गाया गया था? तो ये गाया गया था 1911 के अधिवेशन में। और तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता किसने की थी? तो बिशन नारायण धर ने की थी। और ये कब कहाँ पर हुआ था? तो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था 1911 में, जिसमें जनगण मन गाया गया था। और अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में ही वंदे मातरम गाया गया था और उसकी अध्यक्षता किसने की थी? रहीमतुल्ला सयानी ने। तो याद रखेंगे ये दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। वंदे मातरम कब गाया गया? अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता अधिवेशन में। उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो रहीमतुल्ला सयानी ने की थी। और 1911 में हुआ था कलकत्ता अधिवेशन, जिसमें गाया गया था जनगण मन, और उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो बिशन नारायण धर ने की थी। तो ये दोनों चीज़ें याद रखेंगे। तो जनगण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? तो 1911 के अधिवेशन में गाया था। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध जो लखनऊ समझौता हुआ वो कब हुआ था? तो 1913 में, 1914 में, 1915 में या 1916 में। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो प्रसिद्ध लखनऊ समझौता हुआ था तो ये हुआ था 1916 में। आंसर हो जाएगा डी, 1916 में। देखिए जो 1916 में लखनऊ समझौता हुआ था इसमें नरम दल और गरम दल का भी समझौता हुआ था और कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच भी समझौता हुआ था। 1907 में जो सूरत अधिवेशन हुआ था, सूरत अधिवेशन में कांग्रेस जो है दो दलों में बट गई थी, नरम दल और गरम दल। लेकिन जब 1916 में लखनऊ समझौता हुआ उसमें नरम दल और गरम दल का समझौता हुआ और कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच भी समझौता हुआ। तो याद रखेंगे ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? एनी बेसेंट ने, लाला लाजपत राय ने, मोतीलाल नेहरू ने या ए सी मजूमदार ने? तो 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की थी ए सी मजूमदार ने। इनका पूरा नाम था अंबिका चरण मजूमदार। तो याद रखेंगे 1916 के जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था 1916 में, उसकी अध्यक्षता की थी ए सी मजूमदार ने। सो फ्रेंड्स, ये हमारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.